हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंडियन कोस्ट गार्ड के जो नाविक जीडी या फिर नाविक डोमेस्टिक ब्रांच की जो वैकेंसी है वो रिलीज कर दी जा चुकी है, जिसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन पाँच जनवरी से जो है वो शुरू हो जाएंगे। तो आपको जो है अपनी प्रैक्टिस सेट की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं Indian Coast Guard Navik exam के लिए एक छोटा सा प्रैक्टिस सेट। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा ये वीडियो। दोस्तों इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, आपको बता दूं कि हम लोग जो है अब से कंटिन्यू इंडियन कोस्ट गार्ड की जो प्रैक्टिस सेट उपलब्ध करवाएंगे आपको, तो आप लोग जो कोस्ट गार्ड की अगर तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न क्या है। तो हम लोगों ने जो प्रैक्टिस सेट है वो आपको इंग्लिश मीडियम में प्रोवाइड करवाया है, क्योंकि आपका जो इंडियन कोस्ट गार्ड का पेपर होता है वो केवल इंग्लिश लैंग्वेज में होता है। तो देखिए पहला प्रश्न, तो पहला प्रश्न है कि द ह्यूमन हार्ट इज, मानव हृदय होता है। तो आपके ऑप्शन है neurogenic heart, myogenic heart, pulsating heart या फिर एम्पुलरी हार्ट। तो मानव हृदय जो होता है वो मायोजेनिक हार्ट होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। आई होप आपको सभी को समझ आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि spermology is the study of, यानी कि किसकी स्टडी को जो है स्पर्मोलॉजी कहा जाता है। तो बीजों के अध्ययन को जो है स्पर्मोलॉजी कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, सीड्स। ठीक है, अगला प्रश्न है कि who propose the preamble before the drafting committee of the constitution. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो आपके हो जाएगा ऑप्शन ए, पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न है कि union budget is always presented first in, ठीक है, यानी कि जो यूनियन बजट होता है वो सबसे पहले कहाँ पारित किया जाता है। तो यूनियन बजट जो होता है वो सबसे पहले लोकसभा में पारित किया जाता है, उसके बाद ही लागू किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, लोकसभा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि the famous rock garden is located in which city. ठीक है, रॉक गार्डन जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो रॉक गार्डन जो है वो कहाँ पर स्थित है। तो रॉक गार्डन जो है वो आपके ऑप्शन है जयपुर, शिमला, लखनऊ या फिर चंडीगढ़। तो रॉक गार्डन जो है वो चंडीगढ़ में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। देखिए अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न बोल रहा है कि the largest and the oldest museum of India is located in the state या यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया। ठीक है, तो कौन से जो स्टेट या यूनियन टेरिटरी में भारत का सबसे पुराना और बड़ा अजायब घर है। ठीक है, तो कलकत्ता वेस्ट बंगाल में जो है वो भारत का सबसे पुराना म्यूजियम है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। देखिए अगला प्रश्न है कि the Holkar trophy is associated with which sport. ठीक है, तो होलकर ट्रॉफी का जो संबंध है वो कौन से खेल से है। तो होलकर ट्रॉफी जो है वो ब्रिज में दी जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रिज।
अगला प्रश्न है कि who is the first Indian women to win an Asian gold, Asian Games gold in 400 metre race. ठीक है, एशियन गेम में पहली महिला कौन थी भारत की जिन्होंने 400 मीटर की रेस में गोल्ड जीता था? ठीक है, तो पीटी उषा ने जो है वो 400 मीटर रेस में गोल्ड जीता था एशियन गेम्स में, जो कि पहली भारतीय महिला थी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। देखिए अगला प्रश्न, the staple food of the Vedic Arya was. वैदिक आर्यों का जो है वो स्टेपल फूड क्या था? ठीक है, तो इनका जो स्टेपल फूड जो है वो मिल्क और उसके उत्पाद थे, यानी कि दूध और उसके उत्पाद जो है वैदिक आर्यों का स्टेपल फूड था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। देखिए अगला प्रश्न, तो अगला प्रश्न है कि what is the capital of Finland. Finland की राजधानी क्या है? ठीक है, तो फिनलैंड की जो राजधानी है वो हेलसिंकी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हेलसिंकी। ऐसे प्रश्न जो आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं, तो ये आपके एग्जाम के लिए और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि the journalist who refused to accept Padma Bhushan was. ठीक है, तो कौन से जर्नलिस्ट थे जिन्होंने रिफ्यूज कर दिया था पद्म भूषण लेने से? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी खुशवंत सिंह। अगला प्रश्न है कि the painting in the Ajanta and Ellora caves are indicative the development of art under the. तो जो अजंता और एलोरा की गुफाओं का निर्माण जो है वो चालुक्यों के शासनकाल में करवाया था। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी चालुक्यास। ठीक है, अगला प्रश्न है कि Tansen a great musician of his time was in the court of. Tansen जो कि एक प्रसिद्ध म्यूजिशियन थे वो किसके शासनकाल में थे? तो तानसेन जो है वो अकबर के राज दरबार में थे। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए अकबर। देखिए अगला प्रश्न है कि मधुबनी, ठीक है, Madhubani a style of folk paintings is popular in which of the following state in the India. Madhubani जो है वो कहाँ की प्रसिद्ध पेंटिंग थी, कौन से भारत के राज्य की? ठीक है, तो मधुबनी जो है वो आपके बिहार से ताल्लुक रखती है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी बिहार। अगला प्रश्न है कि which foreign country is closest to Andaman island, यानी कि अंडमान आइलैंड जो है वो कौन से नज़दीकी जो फॉरेन कंट्री है उसके पास में है। ठीक है, तो अंडमान जो है वो आपके म्यांमार के पास में बसा हुआ है, जो उसके सबसे क्लोजेस्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी म्यांमार। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि the largest sorry the state having largest under area under waste land is. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राजस्थान। ठीक है, अगला प्रश्न है कि nuclear sizes are expressed in a unit named. ठीक है, तो न्यूक्लियर साइज जो होती है वो किसमें यूनिट में डेराइव की जाती है, तो वो फर्मी हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए फर्मी। अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not a vector quantity, यानी कि इनमें से कौन सा जो है वो वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। तो हम सभी जानते हैं कि स्पीड जो है वो वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए स्पीड। देखिए अगला प्रश्न है कि world's highest railway bridge will be constructed on which river. जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज है वो कौन सी नदी पर है? ठीक है, तो वर्ल्ड का जो सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज है वो चिनाब नदी पर बना हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चिनाब नदी। ठीक है, अगला और लास्ट क्वेश्चन है कि who had an explosive idea and first patent dynamite. ठीक है, तो अब डायनामाइट के आविष्कारक को हम सभी जानते हैं कि एल्फ्रेड नोबल, जिनकी याद में जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ए नोबल या फिर एल्फ्रेड नोबल। दोस्तों ये सारे जो प्रश्न हैं वो आपके इंडियन कोस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, तो आप लोग जो है इनको एक बार फिर से देख लीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।